नमस्काल दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे गले में कुछ अटका हुआ लगना या गले में कुछ फसा हुआ जैसा महसूस होना इसे इंगलिस में glubus hystericus के नाम से जानते हैं दोस्तो आज इस वीडियो में हम इसका इलाद जानेंगे और इसके कारण समझेंगे कई ऐसे मरीज हैं जिनको घबराहट, बेचैनी, चिंता, भे, फियर, एंजाइटी जैसे समस्या होती हैं उसकी बजहों से भी कई मरीजों में ये समस्या हमें देखने को मिलती हैं तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या-क्या समस्या हैं, कौन से कौन से कारणों की बजहों से आपको हो सकती हैं गलोबस इस्टेरिकर्स यानि गले में कुछ अठका हुआ मैसूस होना, गले में कुछ अठका हुआ लगना जब आप खाना खाते हैं, जब आप पानी पीते हैं, तब भी आपको ये समस्या देखने को मिल जाती है तो यहाँ पर इसके कुछ कारण होते हैं, इसके कुछ रीजन होते हैं, क्या इसे ऐसे रीजन होते हैं, जिनकी बजह से आपको समस्या हो सकती है तो सबसे पहला रीजन होता है दोश्तो थाइराइड हो सकता है आपको थाइराइड की समस्या हो थाइराइड यानि की गले में एक गठान होती है जिसे हम थाइराइड ग्रंथी कहते हैं ये गठान में आपको कॉमन समझाने के लिए बोल रहा हूँ ये ग्रंथी होती है ग्ल हार्मोन्स बहुत ज़ादा जरूरी होता है अगर किसी मरीज का थाराइड हार्मोन बढ़ जाए तो कई लोगों का आपने देखा होगा उनका बजन बढ़ता चला जाता है, फैटी होते चले जाते हैं, कई ऐसे मरीज होते हैं जिनकी आखें बड़ी-बड़ी हो जाती है और कई सारे कैमिकल्स उनके डिस्टब हो जाते हैं तो थाराइड जादा तर महिलाओं में देखने को मिलता है, थाराइड की जो समस्य होती है वो महिलाओं में जादा तर देखने को मिलती है और ये iodine deficiency की बजह से भी thyroid हो जाता है तो आपने देखा होगा कि government के अभी rules है कि नमक के अंदर जो साल समय आ रहा है market में मिलता है वो इसके अंदर iodine already मिला की दिया जाता है तो इस तरीके से भी thyroid को दूर किया जा सकता है सबसे पहला thyroid का रड़ था दूसरा इसके अलाबा हो सकता है मरीश को GERD की समस्या हो GERD का मतलब होता है gastroesophageal reflex disease अब इसका क्या मतलब है यानि कि हमारे गले के अंदर जब हम खाना खाते हैं तो गले के अंदर नीचे जाता है गले से होते हुए नीचे चला जाता है और ये खाना जब esophagus के lower end में जाता है यानि कि आखरी के part में जाता है तो यहाँ पर एक spincture होता है जिसे बंद रहना बंद होता है बैसे नॉर्मली जब हम खाना खा लेते हैं तो वो बंद हो जाता है लेकिन जब ये बंद नहीं होता है और हमारा acid जो पेट का acid है वो पेट का acid हमारे गले तक आ जाए तो इस इस्तिती को हम GERD कहते हैं तो GERD की बजहत से भी आपको ऐसे समस्या देखने को मिल सकती है क्योंकि पेट का acid जो है जो खाना पचाने के लिए यूज होता है खाना पचाने में help करता है वो acid अगर हमारे गले तक आता है तो गले में काफी सारी problems करेगा गले में श्वैलिंग कर सकता है गले में छाले बना सकता है गले में दर्द कर सकता है गले में irritation कर सकता है और आपको मैसूश हो सकता है कि गले में कुछ अटका हुआ है ठीक है इसके अलाबा तीसरा दोस्तों कारण होता है ACIDITY और GERD दोनों एक साथ ही लगवग लगवग एक जैसे परिशानिया है लेकिन GERD में जो इंस्पिक्टर है वो खुल जाता है और उपर ACIDITY आ जाती है ACID आ जाता है और ACIDITY में क्या होता पेशिंट को गैस बहुत जादा पेट के अंदर बनता है उसकी बजह से ACIDITY हमारे गले तक आ जाती है उसमें भी हमारे GERD का जो अंस्पिक्टर है वो खुल जाता है ठीक है तो GERD और ACIDITY में ऐसा हो सकता है इसके अलाबा हो सकता है किसी मरीज को बहुत जादा डिप्रिशन हो एंजाइटी हो या चिंता वे हो यानि कि एक स्पेसिफिक बीमारी से या एक स्पेसिफिक किसी कारण की बजह से मरीज बहुत जादा चिंता करता है मरीज बहुत जादा ANGES है उस मरीज को बहुत जादा ANGES है मरीज बहुत जादा DEPRESION में रहता है तो ऐसी इस्तिती में भी उस मरीज को यहाँ पर कुछ अटका हुआ मैसूस हो सकता है अब ऐसा क्यों होता है क्या है कि हमारे सरीर के अंदर नर्वस सिस्टम जो होता है वो फैला हुआ है अब नर्वस सिस्टम जो हमारा डिस्टरब होता है जब हमारा नर्वस सिस्टम को कोई एक ऐसी परिटिकुलर चीज डिस्टरब करती है तो उसकी बजह से हमारी यहां की जो नर्ब सिस्टम्स होते हैं वो डिस्टब हो जाते हैं और उनको लगता है कि कहीं न कहीं कुछ घर्ड़ बर चल रहा है तो ऐसी स्थिती में भी आपको यह समस्या दीकने को मिल सकती है तो अगर कोई पेशेयं ज़धा एंजाईटी असमरीच को है ज़धा डेप्रिशन में है पेशेयं बहुत ज़धा डर लगता है उसको फियर है आपने देखा होगा कि जब हम बहुत ज़धा दुखी हो जाते है जब हमें बहुत ज़्यादा कोई sad news मिलती है तो ऐसी स्थिदी में हमें हमारा गला घुटन जैसा होने लगता है आपने बहुत बहुत बार देखा होगा गला हमारा ऐसा लगता है कि घुट रहा है हमारे गले में कुछ अटक रहा है ऐसी स्थिदी में आपको ये दिक्कत हैं हो सकती है इसके अलाबा और क्या रीजन हो सकता है दोस्तों हो सकता है कि इसोफेगस का cancer हो मरीज को यानि कि जो खाने की नली है उसका cancer हो या उसके आसपास कोई tumor हो गठान बन रही हो या फिर इसोफेगस के अंदर ही कोई गठान बन रही हो उसके कारण भी हमें ये समश्य देखने को मिल सकती है इसके अलाबा हमारा जो ट्रैकिया है यानि जो स्वासनली है उसके कोई बीमारी हो, उसमें कोई गठान हो रही हो या उसके आस-पास की एरिया में कोई गठान हो रही हो उसकी बज़र से भी हमें गले में कुछ अटका हुआ मैसूस होना इस तरह की समस्चाय हो सकती है इसके अलावा दोस्तों हो सकता है किसी को हाइटस हल्णिया हो हाइटासर्णिया एक अलग प्रकार की बीमारी है जिसमें इसोफेगस का कुछ पार्ट जो होता है वो डाइफ्रॉम को क्रॉस कर जाता है ये डाइफ्रॉम से उपर निकलाता है तो हाइटासर्णिया की प्रॉब्लम हो सकते है या हो सकता है कि मरीज को इसोफेगस में श्वै मेरेश को बहुत ही इस्टिति पिल्ई कोई बब बिंग कर दो रखे हैं। इस एलाज हम समझेंगे और प्रापर तरेके से कैसे ठीक कर सकते हैं। बहुत ही specific special medicines इस बीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगा सो सबसे पहले medicine है gray phytis जिनको लगता है कि गले में कुछ अठका हुआ है गले में कुछ फशा हुआ है तो gray phytis बहुत specific medicine है gray phytis हम ले सक्ते है gray phytis जो medicine है इसे हम श्याम को केबल दू डॉप्स लें और इसे वीक ली लें यानि कि आज ले लिया फिर उसके साथ दिन बाद आर दिन बाद लें जैसे संडे टू संडे लें वीक ली दू डॉप्स केबल लेना है हमें इसकी अलाबा इस मेडिसिन के अलाबा दूसरी मेडिसिन है दोस्तो लेकेसिस लेकेसिस का मरीज उस मरीज को अगर हमने टाई बांदी तो उस मरीज को बहुत ज़्यादा इरिटीशन होगा उसको लगेगा कि कोई कोई मेरा गला दबा रहा है मेरा गले को किसी ने बांद दिया है टाई लगाने से भी और महिलाओं के गर हम बात करें तो वो क्रॉस लैक करके महिलाएं बैटती है और महिलाएं की जो चाल होती है आप देखेंगे जब महिलाएं पेशेंट्स चलते हैं तो उनकी चाल एक अजब टाइप की होती है जैसे साप चलता है ना लहरा के इस टाइप की उनकी चाल होती है लाइक एसस के मरीज की एक तो मैं एक कॉमन सिम्टम से बता रहा हूँ इसके बाद specific बहुत सारे सिम्टम स होते है मरीज को अगर जो female मरीज है उसको अगर गली में कुछ डाल दिया या उसने अगर कोई ऐसा लॉकिट बगेरा पहना हुआ है या अगर वो मरीज मंगल सूतर भी पहने हुए है तब भी उस मरीज को उससे भी इरिटेशन होता है उससे भी लगता है कि मेरा गला जकर सा रहा है इस तरह के मरीज में Lecacis का मरीज होता है और Lecacis के मरीज में Lecacis 200 पोटेंसी दिन में 2 बार शुबए एंस्याम को दे सकते हैं बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे और गले में कुछ अटकाव का मैसूस हो रहा है उससे आप ठीक कर सकते हैं इसके साथ मैं दो-तीन चीज़ें आपको ध्याल रखनी होंगी जैसे कि गुंगुना पानी पीएं और इसके लाबा अगर कोई चिंता वै एंजाइटी जिसको हो रही है उसे कम करें एंजाइटी फियर इससे करने से कुछ नहीं होगा आपकी बीमारी ठीक नहीं होगी आपकी पीएं जिससे कि आपके समस्या ठीक हो सकें उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो अप सभी के लिए बहुत ज्यादा हैलफुल होगा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दब आकर सब्सक्राइब करें और वैल नोटिफिकेशन एल पर किलिक करें जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसाने से मिल सकेगा आप तक पहुंच सकेगा फिर मिलते हैं इसी तरह कि किसी नई वीडियो में तब तक लिए नमस्कार जहन